के आंसर है हमारा क्या, महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा जो है ये आधुनिक युग की मीरा के नाम से जानी जाती है। तो जिनका जिनका आंसर यहाँ पर बी नंबर आ रहा है महादेवी वर्मा, उनका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, उनका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। देखिए पेन काम नहीं कर रहा है, ठीक है, एक साथ बहुत सारे इशू आ गए हैं। बजट को किस सूची में रखा गया है? बजट को किस सूची में रखा गया है? संघ सूची में, राज्य सूची में, समवर्ती सूची में, या फिर इनमें से सभी? क्वेश्चन नंबर टू में बजट को किस सूची में रखा गया है? देखिए बजट हमेशा जो है समवर्ती सूची में रहता है। देखिए जब आप सेवन शेड्यूल पढ़ेंगे ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा शेड्यूल, सेवन शेड्यूल, तो सेवन शेड्यूल के अंदर में यहां पर तीन लिस्ट है। कितने लिस्ट है? तीन लिस्ट है, ठीक है। एक लिस्ट आपका है कौन सा, एक जिसको बोलते हैं सेंट्रल लिस्ट, दूसरा है हमारा क्या, कंकरेंट लिस्ट, ठीक है, कंकरेंट लिस्ट है, है। तीसरा है हमारा स्टेट लिस्ट। तो आप इस तरह से समझिए कि सेंट्रल लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट होता है। तो बजट को किस सूची में रखा गया है भैया? समवर्ती सूची में रखा गया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि राष्ट्र ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? राष्ट्र ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? 25 जुलाई 1945 को, पच्चीस बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, 30 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, 24 जुलाई 24 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 1946 को। तो राष्ट्र ध्वज को प्रारूप के संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? ठीक है, तो राष्ट्र ध्वज का जो प्रारूप था उसको संविधान सभा ने कब अपनाया, कब अपनाया उसको, ठीक है, यही बताना आपको। फटाफट बताइए क्या नंबर, क्या आंसर होगा, ठीक है, फटाफट बताइए क्या आंसर होगा। चलिए बोलिए क्या होगा आंसर यहां पर। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए जिनका जिनका आंसर यहां पर आ रहा है बी छियालीस जुलाई उन्नीस सौ सॉरी बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, उनका बिल्कुल करेक्ट है। तो जिनका जिनका आंसर बी है करेक्ट है। अगला प्रश्न पे आते हैं, रेल बजट को सामान्य बजट से किस समिति की सिफारिश के आधार पर अलग किया गया? देखिए पहले क्या होता था, रेल बजट जो है सामान्य बजट के अंदर आता था, लेकिन अब क्या है उसको बिल्कुल अलग कर दिया गया है। तो किस समिति की सिफारिश पर अलग किया गया है, आपको उस समिति का नाम बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए फोर में जिनका जिनका आंसर यहां पर आ रहा है बी है ना, ऑकवर्थ समिति का, उनका बिल्कुल करेक्ट है। याद रखिएगा कि रेलवे को जो है सामान्य बजट से ऑकवर्थ समिति के बेसिस पर बाहर निकाला गया। तो जिनका जिनका आंसर बी है करेक्ट है। अगला प्रश्न पर आते हैं। अगला सवाल है कि भारतीय तिरंगा झंडा के बीच चक्र में कुल कितनी तीलियां होती है? भारतीय तिरंगा झंडा के बीच चक्र में कुल कितनी तीलियां होती है? क्वेश्चन नंबर फाइव में आंसर हो जाएगा यहां पर सी नंबर में है ना 24। क्या आंसर होगा? 24। तो जिनका जिनका आंसर यहां पर 24 है उनका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट पेश किया गया था। जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस समय पहला बजट कौन, किसके द्वारा? देखिए बजट हमेशा कौन पेश करते हैं? फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। तो ये आपको बेसिकली यही बताना है कि जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस समय फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, यानी स्वतंत्र बजट जब पहली बार पेश हुआ था, स्वतंत्र भारत का बजट है ना, वो किसके द्वारा पेश किया गया था? क्वेश्चन नंबर सिक्स में याद रखेंगे आर के सन्मुख, है ना, सेट्टी ने, आर के, है ना, सन्मुख सेट्टी के द्वारा किया गया था। तो जिनका जिनका आंसर ए है करेक्ट है। अगला प्रश्न आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन बहुत खूबसूरत है। सवाल है कि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर को भारत सरकार के द्वारा कब अपनाया गया? भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर को भारत सरकार, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर जो है भारत सरकार ने कब अपनाया? ये चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर दे दीजिए, क्या आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन में? आंसर हो जाएगा बी, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। देखिए आज लिखने में थोड़ी दिक्कत है, माउस से लिख रहा हूं तो बिल्कुल, अब फर्स्ट टाइम माउस से लिख रहा हूं तो दिक्कत है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक पेन जो है वो भी पता नहीं अचानक से काम करना बंद कर दिया है। ठीक है, तो देखेंगे ये जो सॉफ्टवेयर है इसी में कुछ सॉफ्टवेयर की दिक्कत है, हार्डवेयर तो हमारा बहुत स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, ठीक है, एप्पल का सिस्टम यूज कर रहे हैं ताकि आप लोगों को स्मूथली क्लास मिले। पहले का क्लास में लैगिंग आया करता था जब विंडोज़ पर पढ़ाते थे, तो इसीलिए मैकबुक लिया है ताकि आप लोगों को अच्छे से पढ़ा सकें। सारी सुविधाएं, हर तरह की चीज़ें जो है, जो ज़रूरत की है उसको हमने बराबर रखा है, लेकिन फिर भी क्या करेंगे, कभी सॉफ्टवेयर की इशू आ जाती है तो देख लेंगे इसको ट्रायल करके। कल की क्लास में प्रॉमिस इस तरह की कोई इशू नहीं आएगी आपको। अगले क्लास में आते हैं, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? क्वेश्चन नंबर एट में भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? हम सभी जानते हैं क्या है भैया, डॉल्फिन है। तो जो फटाफट बताइए, आज की क्लास थोड़ी फास्ट रखेंगे। क्वेश्चन है वैट, वैट को सर्वप्रथम किस राज्य ने अपनाया था? वैट को सर्वप्रथम किस राज्य ने अपनाया था? क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए भैया, वैट को अपनाया था सबसे पहले हरियाणा ने। तो जिनका जिनका आंसर यहाँ पर डी हरियाणा है उनका बिल्कुल करेक्ट है। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे। देखिए प्रथम हिंदी सम्मेलन 1975 में ये कहां पर हुआ था? प्रथम हिंदी सम्मेलन 1975 में हुआ था, ये तो हमने बता दिया, लेकिन ये हुआ कहां था ये चीज आपको बताना है। दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, कहां पर हुआ था? क्वेश्चन नंबर टेन में। तो देखिए जिनका जिनका आंसर डी आ रहा है ना, नागपुर, उनका बिल्कुल करेक्ट है भैया। कहां हुआ था? नागपुर में हुआ था। प्रथम हिंदी सम्मेलन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था। कहां पर हुआ था? नागपुर में हुआ था। अगला प्रश्न है सैनवेट का संबंध किससे है? सैनवेट, ये जो वर्ड है सैनवेट, इसका संबंध किससे है? ठीक है, बस संबंध आप बता दीजिए कि इसका संबंध किससे है, फटाफट बता दीजिए। चलिए, जिनको जिनको क्वालिटी अच्छी नहीं दिखाई दे रही है वो क्या करेंगे, थोड़ा सा क्वालिटी को जो है ना आप एडवांस में जाके 360p पे कर लीजिए, फिर देखिए क्वालिटी कितनी मज़ेदार आएगी आपको, बिल्कुल पढ़ने में मज़ा आएगा। एक बार सेशन लाइक कर दीजिए, ऐसे ये सेशन लाइक के लायक तो नहीं है, आप लोगों का 15-20 मिनट हमने बर्बाद किया टेक्निकल इशू के कारण, उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा आप लोग। ठीक है, 11 का आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए। 11 का आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी नंबर, उत्पाद शुल्क से। सैनवेट का संबंध किससे है? उत्पाद शुल्क से। अगला प्रश्न पे आते हैं, विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा किसको मानी जाती है? विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा, विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा किसको मानी जाती है? हिंदी को, ग्रीक को, रोमन को, सुमेरियन को। ठीक है, आंसर हो जाएगा डी सुमेरियन को। भैया जिनका आंसर यहां पर डी सुमेरियन है, करेक्ट है। सुमेरियन को विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा मानी जाती है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को सम्मिलित किया गया है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। Eighth schedule of Indian constitution, जहां पर लैंग्वेज के बारे में लिखा हुआ है। देखो पेन रहता तो कितना मजा आता लिखने में। देखिए अभी भी पेन लगा हुआ है, अफसोस काम नहीं कर रहा है, ठीक है, बहुत अफसोस की बात है कि काम नहीं कर रहा है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को सम्मिलित किया गया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। देखिए भैया टोटल जो है बाईस भाषाएं हैं। कितनी है? बाईस है। सभी लोग आंसर दे रहे हैं करेक्ट, काफी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, जैसे जूही गुप्ता, पूनम भारती, पूनम कुमारी, सोफिया, अल्ताज बाबू, है ना, नेहा, अविनाश कुमार, विपिन शर्मा, एमडी नियाज, है ना, शादिया, नाज परवीन, है ना। अल्ताज काफी बदमाशी कर रहा था, उम्मीद है कि अब नहीं करेंगे, है ना, क्योंकि अल्ताज जो है मुसर्रत की आ, आ, की मुसर्रत का भाई है और मुसर्रत हमारी पुरानी स्टूडेंट है जो दो हज़ार बाईस में पढ़ी थी जिन्होंने, है ना। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी बाईस। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो है कहाँ से लिया गया है? रामायण से, महाभारत से, मुंडकोपनिषद से, या फिर इनमें से कोई नहीं। सत्यमेव जयते देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। आंसर होगा सी नंबर, मुंडकोपनिषद। कोई बात नहीं, पेन नहीं चल रहा है लेकिन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पेन नहीं चल रहा है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पे आते हैं। देखिए भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी? देखिए कितना इंपॉर्टेंट सवाल, सर्वाधिक सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा अंग्रेजी, बंगला, हिंदी, तेलुगु, है ना। फिफ्टीन नंबर में बताइए क्या आंसर हो जाएगा फिफ्टीन का। देखिए फिफ्टीन में यहां पर जिन भाई बंधुओं का आंसर आ रहा है भैया बंगला, उनके लिए। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है? आधुनिक युग का तुलसी किसको कहा जाता है? सिक्सटीन नंबर में, ठीक है। आधुनिक युग का तुलसी किसको कहा जाता है? देखिए आधुनिक युग का तुलसी कहते हैं किसको? मैथिली शरण गुप्ता को, याद रखिएगा। ये सारे सवाल बहुत जो है अलग टाइप के सवाल हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। मैथिली शरण गुप्ता को आधुनिक युग का तुलसी कहते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? संस्कृत व्याकरण का जनक, देखिए एक, एक क्वेश्चन पूछेगा कंप्यूटर का जनक किसको कहते हैं, तो आंसर क्या होगा? चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है, ठीक है। उसी तरह से एक सवाल है कि संस्कृत का जनक किसे कहा जाता है, तो बताइए किसको कहते हैं? Valmiki, Tulsidas, Manu, Panini. Question number seventeen का आंसर बता दीजिए, ठीक है। आंसर हो जाएगा यहां पर डी पाणिनि। तो जिनका जिनका आंसर डी करेक्ट है पाणिनि। अगला प्रश्न पे आते हैं, संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? कुरान, बाइबल, रामायण, महाभारत।
संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो आंसर होगा डी, महाभारत। महाभारत जो है पूरे संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य है। तो जिनका जिनका आंसर डी आ रहा है करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए, हिंदी विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया जाता है? देखिए, जो लोग कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं या ऐप वगैरह के बारे में जानना चाहते हैं, उनको कुछ नहीं करना है, उनको हमारा ये नंबर नोट डाउन कर लो आप। इस पर आप कॉल भी कर सकते हो, लेकिन व्हाट्सअप करने से आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। नाइन जीरो सिक्स, देखिए लिखने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, नाइन जीरो सिक्स डबल फाइव, ठीक है, double five double eight double eight double zero double zero, ठीक है, डबल जीरो थ्री। इस नंबर पर आपको क्या करना है, व्हाट्सएप पर हाई लिखेंगे, ऑटोमेटिक लिंक जाएगा, वीडियो की लिंक जाएगी, ऐप की लिंक जाएगी, डेमो वीडियो की लिंक जाएगी, आपको जितनी जरूरत है सारी लिंक चली जाएगी। आप बस चार मिनट की वीडियो है पहली वाली लिंक पे how to join, उसको देख करके ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे और कैसे कूपन कोड लगा करके अभी जो 300 वाला डिस्काउंट चल रहा है ना पहले 200 स्टूडेंट के लिए, तो उसको आसानी से आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी तक जो है जो है आपका 184 स्टूडेंट ने इसको ज्वाइन किया है, ठीक है। दोपहर तक 179 था, फाइव स्टूडेंट ने दो दोपहर के बाद ज्वाइन किया है, तो अभी 184 तक पहुंच चुका है ये आंकड़ा। 200 बार तक 200 स्टूडेंट को ही फर्स्ट 300 का लाभ मिलेगा, क्योंकि कूपन कोड सिर्फ 200 बार ही यूज होगा। देखिए क्वेश्चन है 19 नंबर में, हिंदी विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला था? तो देखिए जिनका जिनका आंसर यहां पर आ रहा है भैया डी, सुमित्रा नंदन पंत को, उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं, सबसे अधिक बार बजट किसने पेश किया? ट्वेंटी नंबर में सबसे अधिक अधिक बार बजट पेश करने का जो खिताब जाता है वो मुरारजी देसाई को जाता है। तो जिनका जिनका आंसर यहाँ पर डी मुरारजी देसाई है, उनका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन में, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का शेक्सपियर किसे माना जाता है? तुलसीदास को, विद्यापति को, कालिदास को, मुंशी प्रेमचंद्र को। भारत का शेक्सपियर किसको कहते हैं ट्वेंटी वन में? देखिए भारत का शेक्सपियर कहते हैं कालिदास को, कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है, ठीक है। चलिए जिनका जिनका आंसर यहां पर मुंशी बिल्कुल है कालिदास, उनका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है यहां पर हमारा कि भारत का राष्ट्रीय गान जनगण मन को मन जो है इसका संविधान सभा ने कब इसको अपनाया था? जनगण मन को संविधान सभा ने कब अपनाया था? 22 में। देखिए कब अपनाया था भैया? आंसर हो जाएगा सी, 24 जनवरी 1950। याद रखिएगा संविधान लागू होने से जस्ट दो दिन पहले राष्ट्रगान को हमने अपना लिया था 24 जनवरी 1950 को। तो भूलेंगे तो ऐसे याद रखिएगा कि जस्ट दो दिन पहले। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है?
ठीक है, राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है? तीस सेकंड, पैंतालीस, बावन, बासठ, ट्वेंटी थ्री में। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बार आपने सुना होगा। आंसर होगा बावन सेकंड। राष्ट्रगान को बाने, गाने में बावन सेकंड। राष्ट्रगान को कब संविधान ने अपनाया था? तो आंसर होगा भैया संविधान लागू होने से जस्ट दो दिन पहले, यानी 24 जनवरी हमारा 1950 को, याद रहेगा 24 जनवरी 1950 को। अगले प्रश्न पर आते हैं। सवाल है कि राष्ट्रगीत को गाने में कितना समय लगता है? ये देखिए क्वेश्चन डबल हो गया है, ठीक है, राष्ट्रगीत को गाने में कितना समय लगता है, डबल हो गया। चलिए इसको आगे बढ़ जाते हैं, हम क्वेश्चन नंबर 25 पे आ जाते हैं। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? ठीक है, भारत का राष्ट्र पशु 25 में। चलिए भारत का राष्ट्र पशु क्या है? भारत का राष्ट्र पशु देखिए हम लोग सभी जानते हैं क्या है भैया, बाघ है। क्या है? बाघ है। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय बजट का वर्णन किया गया है? संविधान के किस बजट में, किस बज, किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय बजट का वर्णन किया गया है? यानी साल में एक बार बजट पेश किया जाएगा, इसकी चर्चा जो है संविधान के किस अनुच्छेद में? 110, 112, 212, 245। देखिए हर एक अनुच्छेद तो आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा भैया? बी 112। ठीक है, आर्टिकल 112 में वार्षिक वित्तीय बजट के बारे में लिखा हुआ है। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता कौन है? राष्ट्रगान जनगण गण के रचयिता कौन है? देखिए रविंद्रनाथ टैगोर से हर साल सवाल पूछा जाता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि रविंद्रनाथ टैगोर जो है राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता हैं। बिल्कुल क्लियर आवाज आ रही है? हर साल सवाल पूछा जाता है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आवाज भी बहुत अच्छा है, साउंड क्वालिटी में कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, मेन होता है साउंड और विजिबल, दो चीज अच्छी हो जाए तो ठीक है। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्र चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? भारत के राष्ट्र चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? 28 में। फटाफट बता दीजिए क्या आंसर हो जाएगा 28 में। चलिए देखिए 28 में यहां पर जिनका जिनका आंसर आ रहा है ए 26 जनवरी 1950, उनका बिल्कुल करेक्ट है। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को भारत सरकार ने 26 जनवरी 1950 को अपनाया है, ठीक है। चलिए जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ उस दिन हमने क्या हुआ, नेशनल एम्बलम यानी राष्ट्र चिन्ह को हमने अपना लिया, ठीक है। चलिए करेक्ट है, आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? पीपल, नीम, यूकेलिप्टस की ट्री या फिर बरगद। तो याद रखिएगा कि हमारा राष्ट्रीय जो वृक्ष है वो कौन सा है? बरगद है। हम लोग कई बार पीपल कह देते हैं, आंसर क्या होगा? बरगद होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। महाभारत के रचयिता कौन है? कालिदास हैं, तुलसीदास हैं, विद्यापति है, वेद व्यास है। थर्टी नंबर में महाभारत के रचयिता कौन है? तो आंसर होगा डी वेद व्यास। वेद व्यास जो है महाभारत के रचयिता। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? हम लोग हर साल हिंदी दिवस मनाते हैं, बहुत अच्छा सवाल है ये। हर साल हिंदी दिवस मनाते हैं, तो कब मनाते हैं भैया? चौदह सितंबर उन्नीस सौ चौदह सितंबर को मनाते हैं, हर साल चौदह सितंबर को मनाते हैं। एक चीज़ और याद रखिएगा, मैं ये वो कहना चाह रहा था इसलिए उन्नीस सौ बोल दिया हमने। यहाँ पर मैं कहना चाह रहा हूँ कि आप क्या करो, एक लिस्ट बना लो, ठीक है, इंपॉर्टेंट दिवस और वो किस तारीख को मनाया जाता है वो आप बना लो, और जिन्होंने कोर्स ज्वाइन किया है उनको हम कोर्स में करवा देंगे और नोट्स भी प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। अलग अलग से करंट अफेयर्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। भारतीय बजट के प्रणेता, भारतीय बजट के प्रणेता किसे माना जाता है? थर्टी टू में, बत्तीस नंबर में आंसर हो जाएगा सी, जेम्स विल्सन को, ठीक है। भारतीय बजट के प्रणेता जो है जेम्स विल्सन को माना जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। वैट, वैट जो है, वैट वैल्यू एडेड टैक्स, पहले हुआ करता था ना वैट, अब तो सबको जीएसटी में इंक्लूड कर दिया गया है। वैट जो है ये किससे संबंधित है? थर्टी थ्री में देखिए वैट की अगर बात करें तो ये बिक्री कर से संबंधित है, ठीक है। जब चीजों को बेचते हैं तब हम वहां पर वैट लेते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान को पहली बार पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया था? तो यहां पर एक इंफॉर्मेशन तो मिल गया कि राष्ट्रगान को पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह में किसी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किसी अधिवेशन में मतलब इसको गाया गया था। कब गाया गया था पहली बार? तो उन्नीस सौ ग्यारह में। कहां गाया गया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था। अब सवाल ये उठता है कि उन्नीस सौ ग्यारह का अधिवेशन कहां हुआ था, ठीक है, ये चीज आप ध्यान में रख लेंगे तो आंसर मिल जाएगा। आंसर होगा कोलकाता में, ठीक है। तो याद रखिएगा कोलकाता अधिवेशन उन्नीस सौ ग्यारह में सबसे पहली बार राष्ट्रगान को गाया गया था, ठीक है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला सवाल देखिए, इससे भी मजेदार है। राष्ट्रगीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था, ठीक है। यहां पर पूछ रहा है कि पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह, यहां डेट दिया हुआ है, राष्ट्रगान को पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था। ये चौंतीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, और दोनों क्वेश्चन में अंतर है। अब आइए पैंतीस में पूछ रहा है कि राष्ट्रगीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था। दो अधिवेशन में गया था, एक उन्नीस सौ ग्यारह में गाया गया था जो कि कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, और एक अठारह सौ छियानवे में सबसे पहली बार गाया गया था पैंतीस में। इसका आंसर भी आप याद रखिएगा कि भैया, ठीक है, ठीक है, इसका भी आंसर आप जो है याद रखिएगा। चौंतीस और पैंतीस दोनों का आंसर आपको याद रखना है, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो 35, 34 दोनों का आंसर याद रखिएगा। आंसर इसका भी क्या होगा, कोलकाता होगा। तो दोनों में आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, 35, 34 दोनों में कंफ्यूज नहीं कीजिए। देखिए दोनों का आंसर कोलकाता था, इसलिए मैंने सोचा ये क्या कहीं मिसप्रिंट तो नहीं है। आंसर क्या होगा, कोलकाता होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी मैं गलत पढ़ रहा था क्या? हाँ गलत पढ़ रहा था, ठीक है, हाँ सही कहा आपने, इसलिए कमेंट भी देखना कभी कभी ज़रूरी होता है। यहाँ पर हमने मिक्स कर दिया था, तो एक चीज़ क्लियर कर लीजिए आप लोग, ठीक है। देखो राष्ट्रगान की अगर अगर आपको पूछेगा कि पहली बार राष्ट्रगान कब गाया गया था तो आंसर होगा 1911 में, ठीक है। और आप पूछेगा कि भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था तो आंसर होगा 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था। अब देखिए यहाँ पर आ जाते हैं राष्ट्रगीत वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब पूछा है कि राष्ट्रगीत को सर्वप्रथम जो है अठारह सौ छियानवे में गाया गया था, तो पहले क्या गाया गया था? तो आंसर होगा पहले जो है राष्ट्रगीत गाया गया था। पहले क्या गाया था? राष्ट्रगीत गाया गया था, बाद में राष्ट्रगान गाया गया था। तो राष्ट्रगीत जो है अठारह सौ छियानवे में ही गाया गया था कोलकाता अधिवेशन में सबसे पहली बार। और राष्ट्रगान की बात करें तो 1911 के कोलकाता अधिवेशन में राष्ट्रगान को सबसे पहली बार गाया गया था। दोनों कंसेप्ट को थोड़ा सा क्लियर कर लीजिए, रीडिंग मिस्टेक था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रगीत वंदे मातरम का प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ में किया गया? राष्ट्रगीत वंदे मातरम का प्रकाशन, प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ में किया गया? वंदे मातरम का पहला प्रकाशन जो है किसमें किया गया था? तो याद रखिएगा आंसर क्या हो जाएगा? आंसर होगा भैया आनंद मठ में, ठीक है। राष्ट्रगीत वंदे मातरम का प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ में किया गया था? तो आंसर होगा आनंद मठ में। अगले प्रश्न पर आते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? थर्टी एट में भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? थर्टी एट में बता दीजिए। देखिए भारत का राष्ट्र फूल की अगर बात करें तो हमारा क्या है? कमल है, हम लोग सभी जानते हैं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर कमल। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? देखिए राष्ट्रगीत वंदे मातरम का रचयिता पूछेगा तो आंसर क्या होगा? बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है, बहुत ईजी है। अगले प्रश्न पर आते हैं। देखिए राष्ट्रगान का प्रकाशन सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? आज का प्रश्न ज्यादातर राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत है ना, नेशनल फ्लैग, इन सारी चीजों पर हमने बेस्ड रखा है। तो राष्ट्रगान का प्रकाशन सर्वप्रथम कहाँ किया गया था? थर्टी सेवन में। देखिए राष्ट्रगान का सबसे पहला प्रकाशन जो है वो कहाँ किया गया था? तत्वबोधिनी पत्रिका में किया गया था। तो राष्ट्रगान का सर्वप्रथम पहला प्रकाशन तत्वबोधिनी पत्रिका में किया गया था। और एक चीज याद रखिए, राष्ट्रगीत जो है, है ना, राष्ट्रगीत, ये वाला क्वेश्चन में आइए यहाँ पर, इससे पहले वाले में, हाँ, राष्ट्रगीत वंदे मातरम का प्रथम प्रकाशन कहाँ हुआ था? तो आनंदमठ उपन्यास से लिया गया है वंदे मातरम को, आनंदमठ उपन्यास से लिया गया है वंदे मातरम को। वंदे मातरम के रचयिता कौन थे? तो आंसर क्या होगा? बंकिम चंद्र चटर्जी। इस वाले प्रश्न में आइए, देखिए राष्ट्रगंध के राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपनी एक किताब लिखी थी, उपन्यास लिखी थी जिसका नाम आनंद मठ था, और उसमें इन्होंने एक कविता के तौर पर वंदे मातरम को लिखा था और उसी वंदे मातरम को हमने राष्ट्रगीत बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिएगा, दोनों में डिफरेंस है। राष्ट्रगीत, अब यहाँ पर आ जाइए, राष्ट्रगान का प्रकाशन सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो तत्वबोधिनी पत्रिका में हुआ था। राष्ट्र राष्ट्रगान का प्रथम बार जो हुआ था प्रकाशन वो तत्वबोधिनी पत्रिका में हुआ था। तो जिनका जिनका आंसर यहाँ पर ए है उनका बिल्कुल करेक्ट है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के झंडा गीत के लेखक कौन है? भारत के झंडा गीत के लेखक कौन है?
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आंसर क्या हो जाएगा? श्यामलाल गुप्त, है ना। भारत के झंडा गीत के लेखक कौन है? श्यामलाल गुप्त है। अगला प्रश्न पर आते हैं। अब देखिए इस तरह से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था उसको हमने यहाँ पर डील किया और पूरा जो क्वेश्चन था वो आपका समाप्त हो गया। और बाकी कोई आपको जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह चाहिए तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका, ठीक है। ये नंबर है हमारा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या तो इसका ले लीजिए या नहीं तो आप पहला पेज का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप यहाँ पर, क्लियरली अगर आपको दिख रहा है तो, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ पर, ठीक है। स्क्रीनशॉट जैसे ही आप इसका लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे आप कि लास्ट में देखिए एक नंबर लिखा हुआ है, ये वाला नंबर, ठीक है, सबसे नीचे nine zero six double five double eight double zero three, अगर आपको दिख रहा हो तो, ठीक है, क्लियरली विजिबल है। ये वाला जो नंबर आप देख रहे हो सबसे नीचे, देख रहे हो कहाँ पर है ये नंबर? एक सेकंड मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये वाली जो नंबर है नाइन जीरो सिक्स है ना, यहाँ पर देखो ये वाला नंबर जो है nine zero six double five double eight double zero three, इस पर सिर्फ व्हाट्सअप कर देना है आपको। व्हाट्सअप पे हाई लिखेंगे, ऑटोमेटिक आपको लिंक जाएगा। वीडियो देख देख करके ज्वाइन कर लीजिए। अभी क्या है कि अगर आप कल तक ज्वाइन कर लेते हो, जो लोग नए बच्चे हैं ये बाद में भी इस वीडियो को देखते हैं, क्योंकि एक एक हज़ार दो दो हज़ार व्यू अभी के टाइम पे जा रहा है, एक एक हज़ार व्यू जा रहा है, तो यानी अगर अभी सौ बच्चे लाइव आते हैं, अप्रॉक्स सौ से कम ही है, तो बाद में जो है कहीं ना कहीं आठ सौ नौ सौ स्टूडेंट देखते हैं। तो देखिए अगर आपको थ्री हंड्रेड एक्स्ट्रा पे नहीं करना है, अगर आपको Bihar B.Ed करना है और ख़ुद से पढ़ना है तब तो ठीक है। अगर आपको थ्री हंड्रेड एक्स्ट्रा पे नहीं करना है, आप अगर छः सौ निन्यानवे का जो कोर्स अभी मिल रहा है इसको नौ सौ निन्यानवे में नहीं लेना चाहते हो, तो मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि आप जो है इस नंबर पर व्हाट्सएप पर हाई लिख करके डेमो वगैरह देख कर देख करके उसके बाद कूपन कोड लगा करके अभी जो डिस्काउंट चल रहा है थ्री हंड्रेड का, उसका लाभ उठा लें। Thank you so much, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। आज की क्लास थोड़ी सी डिस्टर्ब हुई थी, उसके लिए बहुत बहुत क्षमा चाहते हैं। हम खुद आधे घंटे पहले बैठते हैं, यकीन नहीं मानोगे आप, छः पंद्रह साढ़े छः में बैठ जाते हैं ताकि हम सारी चीज़ें करके प्रिपेयर रहें, ठीक है। और आपका छः बज के उनसठ मिनट यानी सात बज के एक मिनट, सात बजे से एक मिनट पहले हम लाइव हो जाएं, ठीक है, ताकि एग्जैक्ट सात बजे आप लोगों को मिल जाए। लेकिन दो दिन से जो हमारा ड्रीम है उस पर ख़तरा है, ख़तरा यही है कि वो पूरा नहीं हो पा रहा है, ठीक है, कुछ टेक्निकल इशू हो जाती है बार बार, तो इसको खैर हम देख लेंगे। उम्मीद करते हैं कि मतलब कल से इस तरह की समस्या नहीं आएगी। टेक्निकल है, कभी कभी हो जाता है, और सिस्टम भी नया है, आपको पता है एप्पल का सिस्टम और घोड़े दौड़ाना दोनों का एक ही बात है। विंडोज़ होता है तो बिल्कुल पकड़ में आ जाती है, चीज़ें गड़बड़ाती नहीं है। एप्पल में तो पता नहीं क्या क्या होता है, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना प्यार और विश्वास इसी तरह बनाए रखिए और खूब ज़्यादा जो लेक्चर अच्छा लगे ना उसको खूब ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। Thank you so much, bye bye.